Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. Friends, आज की वीडियो में हम गर्भ ठहर जाने के सात खास साइन एंड symptoms पर बात करेंगे, जो कि अपने हस्बैंड के साथ रिलेशनशिप बनाने के सात से आठ दिन बाद ही आपके अंदर जाहिर होना शुरू हो जाती है। और जब ये symptoms आपकी बॉडी शो करे तो इसका मतलब कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। और इसी टाइम पर तीन बहुत ही खास काम भी आपको बताऊंगी जो आपको करने हैं ताकि आपकी pregnancy आगे ठीक-ठाक चलती रहे। तो सबसे पहले तो pregnancy रुकने की ये सात संकेतों का आपकी बॉडी के अंदर जाहिर होना डिपेंड करता है कि आपने अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन किस टाइम पर बनाया। और दूसरी चीज़, आपके पीरियड साइकिल की लेंथ कितनी है, आपके पीरियड रेगुलर है या इरेगुलर है। अगर आपके पीरियड की साइकिल फिक्स है, आपके पीरियड रेगुलर है, अट्ठाईस दिन, उनतीस या फिर तीस दिन का आपका साइकिल होता है और हर महीने फिक्स ही रहता है और आपने अपना रिलेशन बनाया ऑलमोस्ट अपने ओवुलेशन डे के आसपास, जो कि आपके साइकिल के, आ, साइकिल का तेरहवां या फिर चौदह दिन होता है, तो हस्बैंड के साथ रिलेशन बनाने के सात से आठ दिन बाद ही ये सात साइन एंड symptoms आपके अंदर जाहिर हो जाएंगे, जो हम अभी डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आपके पीरियड इरेगुलर है या आपके पीरियड साइकिल की लेंथ ज़्यादा है, आपकी पीरियड साइकिल लॉन्ग है, आपको पैंतीस दिन के बाद या फिर चालीस दिन के बाद पीरियड्स आते हैं, तो ऐसी कंडीशन में थोड़ा टाइम लग सकता है pregnancy के इन संकेतों का आपके बॉडी के अंदर जाहिर होने में। तो pregnancy के कौन से सेवन symptoms आपको अपने अंदर महसूस होंगे, उनमें सबसे पहला संकेत है implantation ब्लीडिंग। हल्की फुल्की ब्लीडिंग pregnancy कंसीव करने के बाद आपको हो सकती है, एक से दो ड्रॉप ब्लड के हो सकते हैं। ये implantation की ब्लीडिंग होती है, कुछ महिला implantation ब्लीडिंग को फील कर पाती है और कुछ नहीं कर पाती। implantation ब्लीडिंग इतनी कम होती है कि कपड़ों के अंदर ही ऑब्जर्व हो जाती है और उसको पता नहीं चलता। लेकिन जो महिलाएं पैड यूज करती हैं उनको implantation की ब्लीडिंग फील हो सकती है। आपकी साइकिल की ऑलमोस्ट बाईसवें, तेईसवें या फिर चौबीसवें दिन पर आपको ये ब्लीडिंग महसूस होगी। लेकिन अगर आप ये फील ना कर पाए तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब नंबर टू पर जो इम्पॉर्टेंट सिम्टम है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है, अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन बनाने के सात से आठ दिन बाद ही आपको ये फील होगा कि आपको बार बार वॉशरूम जाने की हाजत होगी, यूरिन आपको बार बार आएगा। उसकी वजह ये है कि आपके अंदर implantation हो रही है तेज़ी से, आपके एम्ब्रियो के सेल्स है वो बढ़ रहे हैं, ब्लड सप्लाई आपके पेल्विक ऑर्गन्स की तरफ, यूट्रस, किडनी और ब्लैडर की तरफ ज़्यादा हो रही है और ज़्यादा ब्लड फ्लो की वजह से आपको यूरिन भी ज़्यादा आएगा और बार बार आएगा। फिर शुरुआत में ही यूट्रस अपनी शेप को हल्का हल्का चेंज करना शुरू कर देती है pregnancy कंसीव होने के बाद, जिसकी वजह से वो ब्लैडर पर थोड़ा दबाव डालती है, जिसकी वजह से आपको यूरिन बार बार आता है। अब नंबर थ्री पर आपको अपने पेट के निचले हिस्से में हल्का फुल्का दर्द आता जाता रहेगा और साथ ही साथ आपको कमर में दर्द भी हो सकता है।
अब नंबर फोर पर आपको पेट के अंदर ब्लॉटिंग, गैस जैसी शिकायत होगी, क्योंकि प्रोजेस्टेरोन हार्मोन आपके अंदर बनना शुरू हो गया है, जो कि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को स्लो कर देता है, इंटेस्टाइन की मोटिलिटी को कम कर देता है, जिसकी वजह से आपको ब्लॉटिंग और गैस जैसी शिकायत होगी। और नंबर फाइव पे आपको pregnancy के मूड स्विंग्स आएंगी, एकदम से आप बहुत ज़्यादा सैड होंगी, फिर एकदम से आप खुश हो जाएंगी। ये जो मूड स्विंग्स होते हैं pregnancy के हार्मोन्स की वजह से होते हैं।
अब नंबर सिक्स पर आपकी नींद के अंदर बदलाव आना। अगर आपने pregnancy कंसीव कर ली है तो आपको हर टाइम रेस्ट करने का मन करेगा, क्योंकि इंटरनली आपकी बॉडी बहुत तेज़ी से काम कर रही है, बहुत ज़्यादा थकावट आपको महसूस होगी और नींद आपको बहुत ज़्यादा आएगी, उठने का मन नहीं करेगा। अब नंबर सेवन पर जो symptoms pregnancy की जो early symptoms आपको अपने अंदर महसूस होगी वो है आपकी ब्रेस्ट में चेंजेस आना। pregnancy कंसीव होने के बाद चूंकि तेज़ी से आपके अंदर pregnancy के हार्मोन्स जैसे कि एचसीजी और प्रोजेस्टेरोन वगैरह बनना शुरू हो जाते हैं, तो इन pregnancy के हार्मोन्स की वजह से आपकी ब्रेस्ट के अंदर कुछ चेंजेस आएंगे जो आप नोटिस कर सकती हैं। एक तो ब्रेस्ट पेनफुल हो सकती है, आपको ब्रेस्ट के अंदर टेंडरनेस का एहसास हो सकता है, हाथ लगाने पर ब्रेस्ट के अंदर दर्द महसूस होगा, ब्रेस्ट निप्पल की सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, यानी कि अगर इनर गारमेंट्स या फिर ब्रा या फिर कोई कपड़ा वगैरह भी टच करेगा आपके निप्पल के साथ तो आपको डिस्कम्फर्ट महसूस होगा। और जैसे जैसे भी pregnancy के हार्मोन्स आगे बढ़ेंगे, ब्रेस्ट निप्पल के आसपास का जो एरिया है जिसको एरियोला बोलते हैं वो पहले से ज़्यादा काला और डार्क हो जाएगा। साथ ही साथ उसके ऊपर हल्के फुल्के ट्यूबरकल बनना शुरू हो जाते हैं, ये भी आपकी pregnancy के संकेत होते हैं। तो इस तरह से सात symptoms अगर आपको अपने अंदर जाहिर होते हैं तो इसका मतलब है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है, आपके लिए ये खुशखबरी है। अब तीन कौन से काम आपको करने हैं ताकि आपकी pregnancy सेफ व सुरक्षित आगे चलती रहे, कॉम्प्लिकेशन से बची रहे। सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट काम है कि आपको pregnancy टेस्ट करने में बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं करनी है, क्योंकि कुछ महिलाएं ऐसा करती हैं कि जैसे ही उनको pregnancy के थोड़े बहुत symptoms नज़र आते हैं या अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन बनाने के तुरंत बाद वो pregnancy टेस्ट करते हैं। फिर होता ये है कि अभी pregnancy के हार्मोन्स अभी इतने ज़्यादा नहीं बने होते हैं कि उसके अंदर डिटेक्ट हो सके, तो pregnancy टेस्ट या तो आपका नेगेटिव आता है या फिर हल्का सा पॉजिटिव आता है, एक लाइन डार्क होती है और एक फेंट होती है और आप परेशान कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए बेस्ट तरीका ये होता है कि अपने पीरियड की डेट मिस होने के आ, का वेट करें। जब आपके पीरियड की डेट मिस हुए सात से आठ दिन गुजर जाए उसके बाद आप अपना pregnancy टेस्ट करें। अब दूसरा काम आपको क्या करना है, जब गर्भ ठहरने के सात संकेत आपको अपने अंदर महसूस हो रही हैं तो आपको कुछ ना कुछ अंदाज़ा हो गया है कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है, तो इसका मतलब है कि ये आपका implantation का पीरियड चल रहा है। तो इसमें कुछ सावधानियां बहुत ही ज़रूरी होती है। सबसे पहली चीज़ की आप अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन बनाना बंद कर दें इस implantation पीरियड के दौरान, क्योंकि जो नन्हा सा बच्चा अभी आपके यूट्रस में जुड़ने की कोशिश कर रहा होता है, वो अगर उस टाइम पर आप रिलेशन बनाने की कोशिश करते हैं तो उस दौरान यूट्रस के ऊपर अगर कोई स्ट्रोक लगता है तो जो एम्ब्रियो वहाँ पर जुड़ने की कोशिश कर रहा होता है वो वहाँ से डिटैच हो सकता है और आपको हैवी मेंसेस आएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपकी जो pregnancy रुक रही थी वो ख़राब हो जाती है, निकल जाती है।
इसके साथ साथ आपको इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है कि कोई भी फिजिकल हैवी एक्सरसाइज आपको नहीं करनी। कोई भी हैवी एक्सरसाइज जो आप वेट लॉस के लिए कर रही हैं वो आपको बंद कर देनी है और इस टाइम पर आप सिर्फ वॉक कर सकती हैं, वो आपके लिए बेस्ट है। और इसके साथ साथ आपको वज़न नहीं उठाना, वज़न उठा के सीढ़ियाँ चढ़ने से भी आपको परहेज़ करना है। अब नंबर थ्री पर जो आपको करना है कि आपको सारे सिम्टम्स गर्भ ठहरने के अपने अंदर जाहिर हुई, उसके बाद जब आपने अपना पीरियड मिस होने का इंतज़ार किया और पीरियड डेट मिस होने के सात से आठ दिन गुजर गए, फिर आपने अपना pregnancy टेस्ट किया और लकीली आपका जो pregnancy टेस्ट है वो पॉजिटिव आ गया। अब जो इम्पॉर्टेंट काम है, आपको एक अर्ली विजिट अपने गायनाकोलॉजिस्ट से ज़रूर करना है। उसका, उसका जो मकसद है वो ये है कि ताकि आपका जो एक अर्ली अल्ट्रासाउंड है वो हो सके और ये अल्ट्रासाउंड आपकी डेटिंग स्कैन के तौर पे यूज़ होता है, बाद में हेल्पफुल होता है आपकी डेट ऑफ डिलीवरी निकालने में और कुछ और कॉम्प्लिकेशन देखने में काम आता है, जैसे कि बच्चे की हार्ट बीट है वो ठीक आ रही है या फिर नहीं आ रही है, pregnancy सिंगल है या फिर ट्विन है। तो ये सारी डिटेल आपको इस एक पहले अल्ट्रासाउंड में जानना आपके लिए ज़रूरी है, जो कि आपको six to eight weeks of pregnancy में करवा लेना चाहिए। और प्रेफर कीजिए कि आप टीवीएस अल्ट्रासाउंड करवाएं, जो पहला अल्ट्रासाउंड करवाएं। तो फ्रेंड्स बस यही था मेरा आज का वीडियो। I hope मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।